बोपाल क्राइम ब्रांच ने आमस्द तसकरी के आरोप में फरार अमन पढ़ान को गिरफतार किया है आरोपी आमन पिछले एक साल से पुलिस से फरार चल रहा था पुलिस के मताबित आरोपी से पोस्टाश की जा रही थी निशाद पुराधाना की पुलिस को आरोपी की तलाश पिछले एक साल से थी क्राइम ब्रांच एस पी मुक्तार कुनेशी ने बदाय किसे पहले आमन के सातियों को गरफतार कर जेल भेजा जा चुका है। के बदमाज पुलिस को एक साल से चक्मा दे रहे थे। क्राइम ब्रांच को मुक्बीर से सूचना मिली थी के हतियारो के मामले में फरार आरोपी कारौन्द में हरी मजार के बास खड़ा है। बौके पर क्राइम ब्रांच की टीम ने पहुचकर गिराबंदी किया और उसे तब पहुच लिया आरोपी का कोड से रिमांड लेकर पोस्ताश की जा रही है इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कोमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक लिए धन्यवाद कर दोन है